बूतनाथ रिटन्स ने लोगों को इस कदर खुश कर दिया है कि इस वोटिंग के सीजन में कोई वोट करे न करे लेकिन बूतनाथ के लिए लोग थीटर के राउंड ज़रूर लगा रहे हैं अर उसी की खुशी में एक जशन मनाया गया जिसमें अमिताब बच्चन फिल्म के डिरेक्टर और बाकी कास्ट मौजूद थी टेक अलोग तरह को अज़र निए निए विशन में रहे हैं पार्थ यंग में अच्टेज बिग्वार्ट विनिए अक्रस्टेश कियोंकि आप लोग मुझे लगा मुझे देख नहीं सकते हैं असले कि मेरे प्रदेशनित्व कर रहे हैं पार्थ जी वोगोंगे मुझे बहुत मसाया फिम करते हुए और पहले मुझे सर का डर लगा था लेकिन सर बहुत मस्ते करते हैं सेट पर जोक्स करते हैं तो बहुत मसाया बहुत सर भी बहुत अच्छे है पुछा दोशी भी बहुत अच्छी है नितिस सर तो बहुत अच्छी तरह से समझाते है कि क्य सीने क्या करना है और अच्छी तरह समझ भी आता था एक अजीब कहानी और एक अजीब तरह के स्टार कास्ट और इस तरह की फिल्मों को सफलता प्राप्ट करना हमारे देश के लिए हमारी फिल्म इंडस्ट्री के लिए बहुत अच्छा होता है कहीं नहीं एक दिल में बात र जाती है। बहुत से लोगों के मन में यह हुआ कि इस फिल्म को देखने के बाद शायद अपने दिल को टोलना चाहिए, मन को टोलना चाहिए। और नितेश में आपको बहुत बहुत धन्यवाद हुआ। कि आपने ऐसा सुचा। और हम सबसे हमें पता ही नहीं चलागी कब यह फिल्म स्टार्ट हुई, कब खतम हो गई। अपने आपको हमने इनके बरोसे रख दिया था और उसके बाद जो कुछ भी हुआ वो सब इनका किया कराया है। आइसे स्टेटमेंस बहुत ही बहुत ही बहुत ही लगता है। आपकेज करने के लिए। लेकिन टेक्स अगुद डिरेक्टर तो रहा है। जो बचन सहाब ने कहा है। जो बचन सहाब ने कहना जाओंगा। यह थैंक बहुत हुश हूँ क्योंके जब बूतनाद आई जो बहुत बहुत पुलर होने लगी कि सब बच्चे मुझे बंकु की मम्मी के तौर पर जानते थे। जो बच्चे मुझे नहीं पता कितनी फेमस और पॉपिलर हो गई है। अज अग्याद बच्चे मुझे बंकु की मम्मी है ना या उनकी मम्मी आगे बच्चे आपको इस तरह जानते है। आज उन्हें बहुतनाद रिटर्ण बनाई है और उसकी भी सुक्सेस हो गई मुझे ये अच्छा लगता है कि हमने कुछ एक ऐसा काम किया जिसकी नीव पर एक इमारत और खड़ी हो गई और आज उसे भी काम्याभी मिल गई So I'm really happy for the film To know more about Bollywood's latest news and gossips, please subscribe to our channel Filmy Gossip